दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम टाटा ग्रुप के सात शेयर्स के बारे में बात करने वाले हैं, जहां पर बहुत ही शानदार अपडेट्स हमें यहां पर आते हुए देखने को मिल रही है। तो यदि आपने टाटा ग्रुप के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है या फिर आप इन्वेस्टमेंट करने का मन बना रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आज की इस वीडियो में हम जिस सबसे पहले शेयर्स के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है TEJAS NETWORK LIMITED, जहां पर आपको लास्ट Trading सेशन के अंदर 5% का अपर सर्किट भी देखने को मिल चुका है। और जब से टाटा ग्रुप्स ने TEJAS NETWORK को एक्वायर किया है तब से लेकर अभी तक ये शेयर्स लगभग 195% तक के मल्टीबैगर रिटर्न्स अपने शेयरहोल्डर्स को बनाकर दे चुका है। बात करें कि TEJAS NETWORK से जुड़ी क्या बड़ी अपडेट्स यहाँ पर निकल कर आ रही है, तो आप देख सकते हैं 1 अक्टूबर 2021 कल ही के दिन की अपडेट्स है जो कि लेट नाइट ही निकल कर आई है, जिसमें Tata group firms on Friday made open offer to acquire up to 26% stake in domestic telecom gear firm TEJAS NETWORK for around rupees one thousand three hundred and three hundred eighty crore rupees. तो यहाँ पर टाटा ग्रुप्स TEJAS NETWORK के लिए ओपन ऑफर यहाँ पर लेकर आई है, जिसमें 26% का स्टेक आपको TEJAS NETWORK का देखने को मिल रहा है, जिसकी अगर वर्थ की बात करें तो 1038 करोड़ रुपए का यह ओपन ऑफर हमें देखने को मिल रहा है। TEJAS NETWORK के फाइनेंशियल नंबर्स की तरफ भी आप नज़र मारेंगे तो कंपनी के फाइनेंशियल नंबर्स भी बहुत ही अच्छे हैं। अगर आपने यहाँ पर पोजीशन बनाए रखी है तो डेफिनेटली यहाँ पर आप अपनी पोजीशन को लॉन्ग टर्म पर्पज से कंटिन्यू कर सकते हैं। दोस्तों, अगले शेयर्स के बारे में बात कर लें जिसका नाम है TATA STEEL BSL LIMITED, जहां पर हमें लास्ट Trading सेशन के अंदर एक फ्लैट क्लोजिंग देखने को मिली है। लेकिन पिछले एक महीने में जो 10% तक की बड़ी गिरावट हमें मेटल सेक्टर के TATA STEEL BSL के अंदर देखने को मिली, अब शेयर्स हमें रीबाउंड करते हुए देखने को मिल रहा है, जिसमें अगर निफ्टी मेटल को देखें तो निफ्टी मेटल भी हमें लास्ट Trading सेशन में यहाँ पर पॉजिटिव वे में देखने को मिला। पिछले 5 Trading सेशन में निफ्टी मेटल ने भी बहुत ही शानदार रिटर्न्स वापस ब-, बनाकर दिखाए हैं। लगभग 3% तक की शानदार तेजी हमें निफ्टी मेटल के अंदर देखने को मिल रही है। साथ ही साथ TATA STEEL की तरफ से भी हमें यहाँ पर एक बड़ी अपडेट्स आते हुए देखने को मिल रही है, जिसमें TATA STEEL ने अपना क-, पूरा स्टेक यानी कि entire stake Adityapur toll bridge company के अंदर ट्रांसफर कर दिया है। तो अल्टीमेटली इस न्यूज़ का इम्पैक्ट आपको TATA STEEL और TATA STEEL BSL LIMITED के शेयर प्राइस के अंदर एक पॉजिटिव वे में मंडे के दिन देखने को मिलने वाला है। तो यदि आपने भी TATA STEEL BSL LIMITED के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशन को कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आप लॉस में भी है तो यहाँ पर अपनी लॉ-, लॉस में अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करने की गलती बिल्कुल भी मत करिएगा।
दोस्तों, बात कर लेते हैं टाटा ग्रुप के अनदर कंपनी के बारे में, जिसका नाम है NELCO लिमिटेड। NELCO लिमिटेड के अंदर भी लास्ट Trading सेशन में हमें पाँच परसेंट का शानदार अपर सर्किट देखने को मिल चुका है और इन्हीं सबके साथ में NELCO लिमिटेड ने पिछले एक महीने के अंदर लगभग तीस परसेंट तक के मल्टी बैगर रिटर्न्स अपने शेयर होल्डर्स को बनाकर दिए हैं। साथ ही साथ NELCO लिमिटेड ने पिछले एक साल के अंदर 286 परसेंट के रिटर्न और अगर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न्स देखें तो 746 रुपीस की तेज़ी, यानी कि 7386 परसेंट के रिटर्न्स, सात हज़ार तीन सौ छियासी परसेंट के रिटर्न हमें मैक्सिमम चार्ट के अंदर देखने को मिल रहे हैं। इसी सब के साथ में NELCO ने लास्ट Trading सेशन में वापस अपने ऑल टाइम हाई को अचीव कर लिया है। तो यहाँ पर अगर आपने पोजीशंस बनाए रखी है तो इस शेयर्स के अंदर भी आप आने वाले पाँच सालों में लगभग हज़ार रुपये प्लस के टारगेट लेकर चल सकते हैं। NELCO के भी अगर फाइनेंशियल नंबर्स की बात करी जाए तो कंपनी के फाइनेंशियल नंबर्स जून क्वार्टर के बहुत ही शानदार देखने को मिले थे, जिसमें अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी ने चार करोड़ अड़तीस लाख रुपए का प्रॉफिट जनरेट किया था, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस के कंपैरिजन में लगभग 138 परसेंट ज़्यादा है। टाटा ग्रुप का सबसे शानदार शेयर, जहां पर अभी के टाइम पर आप इसे पिक करके चल सकते हैं, क्योंकि कोविड के क्राइसिस के बाद में यही शेयर है जिसके अंदर हमें अल्टीमेटली मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं और आगे भी मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। जैसा कि आपको पता है कि कोविड के इम्पैक्ट के कारण होटल बिजनेस बहुत बुरी तरीके से इम्पैक्ट हुए थे, लेकिन इंडियन होटल्स अब हमें रिकवरी मोड पर देखने को मिल रहा है, जिसके कारण लास्ट Trading सेशन में भी हमें इसके अंदर डेढ़ परसेंट तक की शानदार तेज़ी देखने को मिल चुकी है। और पिछले एक महीने का भी अगर आप चार्ट पैटर्न चेक करेंगे तो पिछले एक महीने के अंदर भी द इंडियन होटल्स के अंदर आपको लगभग 25 से 26 परसेंट तक की शानदार तेजी यहां पर देखने को मिल चुकी है। रिसेंटली इंडियन होटल्स की तरफ से भी हमें एक बहुत ही शानदार अपडेट्स आते हुए देखने को मिल रही है, जिसमें आप देख सकते हैं the Indian Hotels Company Limited has signed a SeleQtions hotel in Kolkata West Bengal, its seventh property in the state across brand. तो यहाँ पर कंपनी ने एक और अपना यहाँ पर प्रॉपर्टी परचेज करी है, जिसे आप देख सकते हैं सेवन्थ प्रॉपर्टी हमें all over state West Bengal के अंदर देखने को मिल रही है। तो बहुत ही शानदार अब हमें इंडियन होटल्स के अंदर भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं। द इंडियन होटल्स के भी अगर फाइनेंशियल नंबर्स की बात करी जाए तो द इंडियन होटल्स के फाइनेंशियल नंबर्स भी रिकवरी मोड पर हमें देखने को मिल रहे हैं। रिसेंटली कंपनी ने जो जून क्वार्टर के नंबर्स डिक्लेयर किए थे, जिसमें नेट प्रॉफिट के अंदर हमें पॉइंट नाइन टू परसेंट तक की शानदार तेज़ी देखने को मिली थी। लेकिन अगर रेवेन्यू की बात करें तो कंपनी का रेवेन्यू लगभग ईयर ऑन ईयर बेसिस पर वन हंड्रेड एंड फिफ्टीन परसेंट यानी कि एक सौ पंद्रह परसेंट से ग्रो हुआ था। टाटा ग्रुप की बात कर रहे हैं और TATA ELXI लिमिटेड की बात नहीं करें, ऐसा हो नहीं सकता। TATA ELXI लिमिटेड के अंदर भी आपको लास्ट Trading सेशन में लगभग चार परसेंट तक की शानदार तेज़ी देखने को मिली थी। और जैसा कि मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, जब मैंने TATA ELXI की अपडेट्स आपके साथ शेयर करी थी कि IT sector से बिलोंग करता है ये शेयर, आपको फ्यूचर में भी बहुत ही शानदार रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। पिछले एक साल के अंदर टाटा एलेक्सी ने अपने शेयरहोल्डर्स को 18% तक के रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। और अगर आप पिछले एक साल का चार्ट पैटर्न चेक करेंगे तो पिछले एक साल के अंदर ही ये शेयर्स लगभग 331 यानी कि 331% तक के मल्टी बैगर रिटर्न्स यहाँ पर बनाकर दे चुका है। टाटा एलेक्सी के भी अगर हम फाइनेंशियल नंबर्स की बात करें तो टाटा एलेक्सी के भी फाइनेंशियल नंबर्स बहुत ही शानदार देखने को मिल रहे हैं। और जैसा कि मैंने अपनी कल की प्रीवियस वीडियो में भी आपको बताया था कि अब जो डॉलर है वो भी मजबूत होते हुए हमें देखने को मिल रहा है, जिसका इम्पैक्ट IT sector की फर्म्स के अंदर हमें मंडे के दिन देखने को मिल सकता है। तो टाटा एलेक्सी के अंदर भी अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो मंडे के दिन आपको इस शेयर्स के अंदर भी शानदार मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। टाटा ग्रुप के अनदर शेयर्स के बारे में बात करें जहां पर आपको शानदार तेजी देखने को मिल रही है, जिसका नाम है टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड। यहां पर भी आपको लास्ट ट्रेडिंग सेशन में लगभग 6% तक की शानदार मूवमेंट देखने को मिले, मिल चुके हैं। और टाटा इन्वेस्टमेंट के अंदर भी हमें पिछले दो दिनों के अंदर दो बड़ी अपडेट्स देखने को मिल चुकी है, जिसमें Tata Sons Investment Corporation share price लगभग 6% से यहाँ पर इंक्रीज हुई है। और इसी के साथ में rising valuation discount makes Tata Investment attractive bet. तो यहाँ पर अगर हम टाटा इन्वेस्टमेंट के भी फाइनेंशियल नंबर्स की बात करें तो यहाँ पर टाटा इन्वेस्टमेंट के भी जो फाइनेंशियल नंबर्स हैं वो हमें बहुत ही शानदार तरीके से इंक्रीज होते हुए क्वार्टर वन के अंदर देखने को मिले हैं। लगभग 196% तक की शानदार ग्रोथ हमें यहाँ पर देखने को मिल चुकी है। और इन्हीं सब के साथ में एक और बड़ी अपडेट्स मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। जैसा कि आपको पता है कि टाटा कल की कल ही के दिन हमें एक बड़ी अपडेट्स देखने को मिली थी, जिसमें टाटा सन्स ने जो एयर इंडिया की बिड थी उसे यहाँ पर जीत लिया था, लेकिन उसको लेकर यहाँ पर कुछ बड़ी अपडेट्स निकल कर आई है। जी हाँ दोस्तों, अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट इस बिड को जीतने की निकल कर नहीं आई है। तो इसी चीज़ को इस न्यूज़ के अंदर कवर किया गया है। The wait is finally over. जैसा कि आपको पता है कि टाटा ग्रुप की ही एयर इंडिया थी किसी टाइम पर, अब फाइनली हमें एयर इंडिया टाटा ग्रुप्स के हाथ लगते हुए देखने को मिल रही है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं Moneycontrol has independently confirm with sources that Tata Sons is indeed the fortuner for the bid. The Tata have placed the highest bid for Air India, the sources said. लेकिन अभी तक कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट यहाँ पर निकल कर नहीं आई है। जब तक ऑफिशियल डिसीजन नहीं आ जाता है निकल कर, तभी त-, तब तक आपको किसी भी रूमर्स की न्यूज़ पर विश्वास नहीं करना है। हालांकि अगर ये डील्स टाटा ग्रुप्स के पास में आ जाती है तो दिसंबर मंथ तक हमें एयर इंडिया पूरी तरीके से टाटा ग्रुप्स के हाथ में देखने को मिल सकती है। और एयर इंडिया के ऊपर जो डेप्ट है वो भी रिकवरी के चांसेस उसके भी अब बहुत ही ज़्यादा हमें देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि टाटा ग्रुप्स ने पहले भी ऐसे बहुत सारी कंपनियों को एक्वायर किया है जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा डेप्ट था और उसे पूरी तरीके से डेप्ट फ्री बनाने में कंपनी लगी हुई है। एक एग्जाम्पल हम TATA STEEL BSL LIMITED का भी ले सकते हैं, जो कि पहले भूषण लिमिटेड के नाम से जानी जाती थी। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। टाटा ग्रुप्स की ऐसी ही इंपॉर्टेंट और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।